Welcome friends, welcome in YouTube channel Shiv consultancy के यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। हाउसिंग सोसाइटीज़ में या cooperative सेक्टर में अलग अलग तरीके के ट्रांसफ़र होते हैं। उसमें से आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आपका Nomination नहीं रहेगा तो flat या प्रॉपर्टी कैसे ट्रांसफ़र होता है। अभी चार तरीके के मेन ट्रांसफ़र है। अगर Nomination अवेलेबल है तो जो ओनर है उसकी डेथ के बाद प्रॉपर ट्रांसफ़र हो जाता है। सेकेंडली, जैसे कहा कि अगर Nomination अवेलेबल नहीं है देन लीगल हायरशिप, जो भी लीगल हायरार्की रहेगा उस ओनर का या उस मेंबर का, उसके बेसिस पे ट्रांसफ़र होता है। थर्ड है, अगर ओनर किसी को गिफ्ट देता है अपना flat लीगल हायर में से ही किसी को या और किसी को, तो उसके बेसिस पे एक ट्रांसफ़र होता है। और चौथा रेगुलर ट्रांसफ़र, अगर उसने अपना flat बेच दिया किसी को तो ये हो गया चौथा ट्रांसफ़र। इसमें से ज़्यादा जो मेन फोकस या मेन थोड़ा सा लेस अवेयरनेस वाला एरिया कहेंगे कि अगर Nomination नहीं रहेगा तो flat कैसे ट्रांसफ़र होता है। ये बहुत ही हेक्टिक प्रोसीजर रहती है सोसाइटीज़ के लिए भी और इवन उनके लीगल हायर्स के लिए भी, जिसके मेंबर की अभी डेथ हो चुकी है, उसने Nomination नहीं किया है और उसके बाद उनको flat को ट्रांसफ़र करवाना है। ये वीडियो शेयर करने के पीछे पर्पस इतना ही है कि अगर आपने आपके प्लॉट या फिर प्रॉपर्टी का Nomination नहीं किया है तो प्लीज़ करें, बिकॉज अगर आपके जाने के बाद दुर्भाग्यवश अगर आपकी डेथ हो जाती है तो आपके जाने के बाद आपके जो लीगल हायर रहेंगे उनको ये सारी परेशानी झेलनी पड़ेगी और फिर बाद में कभी-कभी वो बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाता है, कई बार अनक्लेम रह जाता है flat. तो ऐसी सिचुएशन ना हो, इसके लिए आप आपका Nomination करें। तो देखते हैं कि अगर Nomination नहीं रहेगा तो ट्रांसफ़र कैसे होता है। आ, सबसे पहले तो अगर आपका विल वगैरह रहेगा तो उसके बेसिस पे फिर वो क्लेम का स्टार्ट कर सकते हैं। ओनर का उसमें विल होना चाहिए, उसको प्रोबेट किया है सारा अगर उनके पास अवेलेबल है तो उसके बेसिस पे जो आपका लीगल हायर या आपने जिसको वहाँ पे मेंशन किया उसके बेसिस पे स्टार्ट कर सकते हैं और फिर जो जो भी मेंशन किया होगा उस पे के बेसिस पे होगा। अगर विल आपका नहीं बना है या ऐसा आपके पास कुछ भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है और सडनली अगर मेंबर का डेथ हो जाएगा और अगर एक से ज़्यादा लीगल हायरशिप है, मीन्स आपके कई बच्चे हैं, दो तीन बच्चे हैं आपके जो इसको प्रॉपर्टी को क्लेम करना चाहते हैं, जिनमें आपसी बनाव नहीं है, उनका कुछ ना कुछ आपसी प्रॉब्लम है, या फिर अगर आपके बच्चे नहीं है और आपके भाई बहन है वो उस प्रॉपर्टी को लेना चाहते हैं, तो इस केस में कोर्ट के डिस्प्यूट खड़े हो जाते हैं, फिर कोर्ट केसेस चलते हैं। इस केस में जो फिर आपका लीगल हायरार्की रहेगा उसको कोर्ट से सक्सेशन सर्टिफिकेट लाना पड़ता है।
अभी ये सक्सेशन सर्टिफिकेट लाना भी इतनी सीधी चीज़ है नहीं, उसमें भी कोर्ट कई सारे डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट करता है लीगल हायरार्की को, कि जिसका आपको compliance करना पड़ता है और उसके बाद ही, उसके बाद जितना भी वेरिफिकेशन होगा वो सब करने के बाद ही वो सक्सेशन सर्टिफिकेट को रिलीज़ करता है। यह सबसे क्रूशियल प्रोसेस है अगर Nomination नहीं रहेगा तो। तो इसको आपको थोड़ा ध्यान में रखना है कि अगर आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा सक्सेशन सर्टिफिकेट का, तो उसके बाद भी ऐसा नहीं कि डायरेक्टली flat ट्रांसफ़र हो जाएगा। उसके बाद भी कई चार मेन डॉक्यूमेंट्स है या चार मेन प्रोसेस के पार्ट है जो उस लीगल हायरार्की को कंप्लीट करने पड़ेंगे। एक तो उनको मेंबरशिप के लिए अप्लाई करना पड़ेगा अंडर byelaws 35 जो फॉर्मेट है उसके अंडर उनको करना पड़ेगा। उसके बाद उनको एफिडेविट सबमिट करना है स्टैम्प पेपर पे। उसके बाद उनको इंडेमनिटी बॉन्ड भी बना के देना पड़ेगा स्टैम्प पेपर पे ही। और चौथा पार्ट होता है कि उनको पब्लिक नोटिस देनी पड़ती है, लोकल एडवर्टाइजमेंट कोई भी दो पेपर में दे सकते हैं, इंग्लिश अगर आप हिंदी न्यूज़पेपर प्रीफर करते हैं, मराठी, या अगर आप कन्नड़ी, तमिल, जो भी आपकी लैंग्वेज है तो लोकल लैंग्वेज के जो दो पेपर है, इंग्लिश कंपलसरी है और दूसरा कोई भी लोकल लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं आपकी जो मातृभाषा है उसके बेसिस पे। तो उसमें आपको एडवर्टाइजमेंट देना है ताकि, और उसमें फिफ्टीन डेज़ का वेटिंग पीरियड रहता है। वो इसके लिए है कि अगर इसके और कोई भी लीगल हायर रहेंगे तो वो पेपर में पढ़ के आ सकते हैं उनको क्लेम करने के लिए, ये वेटिंग पीरियड कंपलसरी होता है। तो ये सारा प्रोसेस उनको करवाना पड़ता है और इसके साथ साथ और रिक्वायरमेंट रहती है रेगुलर ट्रांसफ़र के लिए, तो आपकी society आपको बता देगी कि ये ये सारे डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, तो फिर लीगल एडवाइज़र के पास जाओ, एडवोकेट के पास जाओ, ये सारा डॉक्यूमेंट का compliance कराओ, वो सारा उनको compliance करवाना पड़ता है। क्योंकि अगर ये सारा लीगल प्रोसीजर कंप्लीट हो पाया तो ही after verification of this document society accept करते हैं कि ये ओके, ये एप्लीकेशन एक्सेप्टेड है। और उसके बाद ही फिर वो flat ट्रांसफ़र के लिए जो आपका प्रपोजल है या आपके लीगल हायर का प्रपोजल है, फिर वो Managing कमेटी में डिस्कस करते हैं और उसके बेसिस पे अप्रूवल मिलता है। अगर किसी कारणवश compliance नहीं हुआ या कोई भी एक पेपर उसमें से प्रॉपर नहीं रहा या और कुछ केसेस है, तो उस केस में मीन्स पार्शियल compliance है या नॉन compliance है, ये दोनों भी केस में फिर वो flat को ट्रांसफ़र नहीं करते हैं, वो सारा केस होल्ड पे चला जाता है। तो इस सबसे बचने के लिए बेटर है कि आप आपका Nomination फॉर्म आज ही फिलअप करें अगर आपने नहीं किया है तो। और अगर आपको नॉमिनी चेंज करवाना है तो आप आज ही आपकी society में रिक्वेस्ट लेटर दे सकते हैं और आपके Nomination को चेंज करवा सकते हैं। उसको society से प्रॉपरली register भी करवाइएगा, मीन्स आपका register में एंट्री होना चाहिए, फिर उसका जो पूरा प्रोसेस है उसके बेसिस पे भी हमने दो वीडियो रिलीज़ किए थे कि Nomination ज़रूरी क्यों है, Nomination फॉर्म को कैसे फिलअप किया जाए। तो ये जो वीडियोज़ है उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो उसको ज़रूर देख लेना अगर आपने अभी तक आपका Nomination नहीं किया है तो। अगर ऐसे ही आपके कुछ कुछ क्वेश्चन है या फिर इस वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चन है या हमारे अदर वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है तो आप हमें पूछ सकते हैं। यहाँ पे आपको हमारा फ़ोन नंबर, हमारा ईमेल आईडी और हमारा वेबसाइट का डिटेल भी मिल जाएगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ है तो आप हमें पूछ सकते हैं। सेकेंडली एक छोटी सी रिक्वेस्ट, पहली बार हमारे चैनल पे आए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, उसको नोटिफिकेशन को, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि नए जितने भी वीडियोस आने वाले हैं उसके सबके डिटेल्स या सबके जो नोटिफिकेशन है आपको मिल जाएंगे। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो आपके जो लव वन होंगे उसके साथ शेयर करना ना भूलें। So thank you, thank you for watching this video.